Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको बहुत ही सुंदर और बहुत ही सिंपल सा पफ sleeves designs बनाना बताऊंगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आपको यहाँ पर हमेशा ध्यान रखना है, जब भी आप sleeves की कटिंग करें फैब्रिक को सीधा फोल्ड नहीं करना है। हमेशा फैब्रिक को ट्रायंगल शेप में फोल्ड करना है और ट्रायंगल शेप में फोल्ड करने के बाद बैक भाग की साइड पच्चीस इंच लंबाई और दस इंच चौड़ाई की एक पट्टी कट कर लेंगे पहले। और अब इस पर sleeves की मार्किंग करेंगे। दस इंच sleeves की लेंथ रखी है, यहाँ पर आप sleeves की लेंथ कम या ज़्यादा भी रख सकते हो। sleeves की फिटिंग है पाँच इंच और दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए लेंगे। दोनों मार्किंग के बीच में स्केल को रखेंगे और एक सीधी लाइन बनाएंगे। इसके ऊपर तीन पॉइंट पाँच इंच पर मार्किंग करेंगे और इस मार्किंग को ऊपर वाली लाइन से मिला देंगे और हल्का सा राउंड शेप बनाते हुए sleeves का शेप बना लेंगे। अब दोनों मार्किंग को नीचे वाली मार्किंग से मिला देंगे। तो अगर आपको कुछ भी कंफ्यूजन हो तो यहाँ पर आपको सिंपल sleeves की मार्किंग कर लेनी है। अब इससे ऊपर हम पंद्रह इंच पर मार्किंग करेंगे प्लेट्स बनाने के लिए और चौड़ाई में थ्री इंच रखेंगे और यहाँ पर राउंड शेप देते हुए नीचे वाली मार्किंग से मिला देंगे। तो यहाँ पर नीचे जो हमने फिटिंग की मार्किंग की है sleeves की, वहाँ पर मिलाना है इस मार्किंग को। ये देखिए, अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो हमने नीचे सिंपल sleeves की मार्किंग की है और इससे ऊपर पंद्रह इंच एक्स्ट्रा लिया है प्लीट्स बनाने के लिए और इस टाइप से sleeves की कटिंग कर ली है। और आपको हमेशा ध्यान रखना है कि sleeves की कटिंग हमेशा ट्रायंगल शेप में ही करनी है। सेंटर पर कट्स लगा लेंगे और जो हमारे नॉर्मल sleeves की लेंथ है वहाँ पर भी कट्स लगा लेंगे। ये देखिए, इस टाइप से शेप रेडी होगा। पहले हम बॉटम फोल्ड कर लेंगे। तो इस टाइप से हमने बॉटम फोल्ड कर लिया है। हाफ इंच इतना अंदर फैब्रिक फोल्ड किया है और इसकी चौड़ाई रखी है वन पॉइंट फाइव इंच। अब देखिए, इसे फिर से डबल फोल्ड करेंगे और यहाँ पर एक सीधी सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देंगे और कॉर्नर को पलटकर सीधा कर लेंगे। यह देखिए इस टाइप से। और यह हमारा सेंटर पॉइंट है, इससे दोनों साइड हम प्लीट्स बनाएंगे। तो जहाँ पर हमने कट्स लगाया है वहाँ से प्लीट्स बनाना स्टार्ट करेंगे और प्लीट्स की चौड़ाई टू इंच रखनी है। तो सभी प्लीट्स की चौड़ाई टू इंच रखनी है। तो इस टाइप से हमारे एक साइड पर तीन प्लीट्स बनी है टू टू इंच चौड़ाई की और दूसरी साइड भी हम सेम साइज की प्लीट्स बनाकर सिलाई लगा लेंगे। तो हमने दोनों साइड की प्लीट्स के जो मुंह है वह ऊपर की साइड रखे हैं और तीन तीन प्लीट्स बनी है दोनों साइड।
ये देखिए, इस टाइप से स्लीव्स का शेप रेडी हुआ है। अब इसे हम ब्लाउज के साथ अटैच करेंगे तो ब्लाउज के सेंटर से स्लीव्स के सेंटर को मिलाकर रखेंगे और जैसे हम सिंपल स्लीव्स अटैच करते हैं सेम तरीके से स्लीव्स को भी ब्लाउज के साथ अटैच कर लेंगे। तो स्लीव्स को हमने सेंटर से अटैच करना स्टार्ट किया है। अब दूसरी साइड भी इसी टाइप से अटैच कर लेंगे। स्लीव्स को अटैच करने के बाद हम अब इसमें फिटिंग की सिलाई लगा लेंगे। तो इस टाइप से sleeves design रेडी हुआ। कैसा लगा आपको आज का डिज़ाइन? Thanks for watching.